नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. सच जब तक अपने जूते पहन रहा होता है तब तक झूठ आधी दुनिया का सफर तय कर चुका होता है। जेल से बाहर आते ही मोहम्मद जुबैर ने सुधीर चौधरी के इसी झूठ की पोल खोल दी है, फैक्ट चेक कर दिया है। जी हाँ, सुधीर चौधरी ने आज तक के अपने नए नवेले शो ब्लैक एंड व्हाइट में कुछ ऐसे दावे किए कि ऑल्ट न्यूज ने धज्जियाँ उड़ाकर रख दी हैं। कल शाम छह बजे के बाद मोहम्मद जुबैर जेल से बाहर आए और साढ़े आठ बजे ऑल्ट न्यूज एक ऐसी खबर प्रकाशित की जिससे सुधीर चौधरी के सारे झूठ की पोल खुल गई। सबसे पहले आप इस खबर में सुधीर चौधरी ने अपने शो ब्लैक एंड व्हाइट में क्या कहा है उस बयान को सुनिए, जो कि अब पूरी तरीके से झूठा साबित हो चुका है। क्यों झूठा है, क्यों फेक है ये दावा, हम आपको बताएँगे। ऑल्ट न्यूज चौधरी का कहना है कि सच जब तक अपने जूते पहन रहा होता है तब तक झूठ आधी दुनिया का सफर तय कर चुका होता है। सुधीर चौधरी के मुताबिक ये अमेरिका के बड़े लेखक मार्क ट्वेन ने कहा है। लेकिन अब आपको बताते हैं कि ये जो दावा किया गया है सुधीर चौधरी की तरफ से, ये पूरी तरह से फेक है। अग्निवीर योजना पर बात करते हुए सुधीर चौधरी कुछ ऐसा कह गए कि ऑल्ट न्यूज ने फैक्ट चेक करके घोर बेइज्जत किया है। खबर जो प्रकाशित की गई है वो देखिएगा। ऑल्ट न्यूज की खबर में लिखा है कि सुधीर चौधरी ने आज तक पर नए शो ब्लैक एंड व्हाइट के पहले ही दिन मार्क ट्वेन के बारे में गलत दावा किया है। क्या गलत दावा किया है, खबर में अंदर लिखा है, आपको बताते हैं। इसमें लिखा है कि कुछ दिनों पहले न्यूज एंकर सुधीर चौधरी ने जी न्यूज से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद उन्होंने इंडिया टुडे ग्रुप का हिंदी न्यूज चैनल आज तक ज्वाइन किया। ये तो आप सब जानते हैं। 19 जुलाई को उनको उनका जो नया शो है सुधीर चौधरी का वो लॉन्च हुआ, उसका नाम है ब्लैक एंड व्हाइट। इस शो के पहले ही दिन एंकर सुधीर चौधरी ने अग्निपथ स्कीम के बारे में फैली अफवाह का जिक्र करते हुए अमेरिकी लेखक मार्क ट्वेन का जिक्र किया। उन्होंने शो में मार्क ट्वेन के हवाले से बयान दिखाया कि मार्क ट्वेन ने कहा है कि सच जब तक अपने जूते पहन रहा होता है तब तक झूठ आधी दुनिया का सफर तय कर लेता है। लेकिन ये बयान जो है ये मार्क ट्वेन की तरफ से नहीं दिया गया है, ये कहावत मार्क ट्वेन की नहीं है, जिसको जिनकी तस्वीर लगाकर बाकायदा कोट लिखा गया है सुधीर चौधरी के ब्लैक एंड व्हाइट शो में, वो उनकी कहावत है ही नहीं। ऑल्ट न्यूज की खबर में आगे क्या लिखा है बताते हैं। इसमें लिखा है कि ऑल्ट न्यूज ने इस कोट के बारे में पता लगाने के लिए कीवर्ड्स कीवर्ड्स जो होते हैं उसको सर्च किया। हमें द न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट मिली। इसमें रिसर्चर गार्सन और टुल्ले कहते हैं कि आमतौर पर जिस कोट के लिए मार्क ट्वेन को क्रेडिट दिया जाता है वो सदियों पहले व्यंग्यकार जोनाथन स्विफ्ट की एक पंक्ति का अंश है। तो जिसे बताया जा रहा है कि वो जो दिया गया है, कोट कहा गया है, वो मार्क ट्वेन का है, वो मार्क ट्वेन का ना होकर जोनाथन स्विफ्ट का है, the New York times के मुताबिक और ऑल्ट न्यूज़ के मुताबिक। आगे भी लिखा है इन्होंने, इंटरनेशनल फैक्ट चेकिंग नेटवर्क के हिसाब से भी लिखा है, उनके रिसर्च के हिसाब से भी लिखा है। उनका कहना है कि इंटरनेशनल फैक्ट चेकिंग नेटवर्क के फैक्ट चेकिंग विंग ने, फैक्ट ने भी 2017 में रिसर्चर गॉर्सन और टुल्ले की वेबसाइट को इन्वेस्टिगेटर का जिक्र करते हुए लिखा कि समय-समय पर यह कोट विकसित हुआ है और फिर अलग-अलग लोगों को इसका श्रेय दिया जाता है, लेकिन ये कोट संभावित रूप से 1710 में जोनाथन स्विफ्ट के एक संस्करण से शुरू हुआ। तो कुल मिलाकर इसमें खबर में लिखा है कि कुल मिलाकर आज तक पर अपने नए शो ब्लैक एंड व्हाइट को होस्ट करते हुए पहले ही दिन पहले ही दिन सुधीर चौधरी ने अमेरिकन लेखक मार्क ट्वेन का बताकर जो जिस कोट को बताया है वो कोट उनका नहीं है, लेकिन असल में इस कोट का अभी तक कोई ठोस प्रमाण नहीं मिला है। तो ये एक कहावत है जो कि मार्क ट्वेन को कहकर सुधीर चौधरी ने कोट किया, लेकिन ये पूरी तरह से फेक है, ये उनकी कहावत नहीं है। बीबीसी के क्वाइट इंटरेस्टिंग शो ने भी इसका ट्वीट, इसको लेकर ट्वीट किया है। उन्होंने इसमें बताया गया है कि ये quote Mark Twain, Winston Churchill और थॉमस जेफरसन का नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुधीर चौधरी ने आज तक पर ब्लैक एंड व्हाइट के अपने पहले ही दिन, पहले ही शो में झूठ बोला, फेक दावा किया। यहाँ पर बात सिर्फ एक कहावत की नहीं है, बात है फैक्ट्स की कि आप इतनी बड़ी टीम के साथ काम करते हैं, इसके बावजूद ये बड़े-बड़े चैनल कैसे झूठ और प्रोपेगेंडा और फेक दावे करते हैं, आप देख सकते हैं। कभी नोट में जीपीएस लगाते हैं, कभी राहुल गांधी के बयान को मिसकोट करते हैं, कभी मंदिर को लेकर अफवाह फैलाते हैं, तो कभी मस्जिद को लेकर प्रोपेगेंडा चलाते हैं। आज आज तक जैसा चैनल जिसके पास लाखों की टीम है, फैक्ट चेकिंग के लिए लाखों की टीम है, लेकिन इसके बावजूद आप देखिए कि कैसे कहावत को मिसकोट किया जा रहा है। अब तो श्वेता सिंह भी है वहां पर, सुधीर चौधरी का भी साथ मिल चुका है, दोनों मिलकर साथ में जीपीएस ढूंढ रहे हैं नोट में। आप देख सकते हैं कि ये भी दावे किए जा रहे हैं कि दोनों मिलकर अब जीपीएस ढूंढें, क्योंकि अब जो साथ मिल गया है वो ऐसा ही कुछ दिखाई दे रहा है। एक तरफ आप देख सकते हैं कि सुधीर चौधरी पहले ही दिन, पहले ही दिन अपने शो में, जिसको ग्रैंड ओपनिंग के साथ लॉन्च किया जाता है, ब्लैक एंड व्हाइट नाम का शो, ग्रैंड ओपनिंग की जाती है। आप देख सकते हैं कि कैसे सोशल मीडिया समेत कैसे इसको प्रमोट किया गया, उसके पहले ही दिन फेक दावा करते हैं, फेक दावा करते हैं, उसका फैक्ट चेक कौन करता है? ऑल्ट न्यूज करती है। इसी फैक्ट चेकिंग से, सच्चाई से सत्ता और गोदी मीडिया के पैर कांपते हैं। इसीलिए फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर सबकी आंखों में खटकते हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे यूपी पुलिस समेत दिल्ली पुलिस उनके पीछे पड़ गई, उनको 27 जून को गिरफ्तार किया गया, लगातार जेल में रखा गया। कल अंतरिम जमानत सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दी गई है। और ये भी कहा गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो गिरफ्तारी की जो ताकत है उसको सोच समझकर संयम में इस्तेमाल कीजिए।
यूपी पुलिस तो इतना घबराती है, यूपी पुलिस ने ये तक दावा किया, ये तक की मांग की कि अगर इनको जमानत दी जाए तो इस शर्त पर दी जाए कि ये बाहर जाकर कोई ट्वीट नहीं करेंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हम एक पत्रकार को कैसे लिखने और कैसे ट्वीट करने से रोक सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कैसे लगातार फैक्ट चेकिंग और अपने काम जो करते हैं मोहम्मद जुबैर और उनकी जो संस्था है ऑल्ट न्यूज़, उसको रोका जा रहा है, उसका दमन करने के लिए कैसे पूरा खेल किया जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद फैक्ट चेकिंग के जरिए ये सच्चाई आपके सामने लाते हैं। अगर ये सच्चाई आपके सामने ना आए तो आपको भी लगेगा कि नोट में जीपीएस लगा हुआ है, इसके साथ ही जो राजस्थान में मंदिर गिराया गया है वो राजस्थान की सरकार ने जहांगीरपुरी का बदला लिया है, इसी तरीके के मस्जिद में कुछ और मिला है, इसी तरीके के दावे और प्रोपेगेंडा चलाए जाते रहेंगे अगर फैक्ट चेकिंग नहीं होगी। इस पूरी खबर पर सुधीर चौधरी के दावों पर और ऑल्ट न्यूज की फैक्ट चेकिंग पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।